आज जो पंचाय चुनाव को लेकर हमारे पार्टी के सभी पदादिकारियों के साथ एक रिवाइज मीटिंग है फीड़बैक लेने के लिए आज हम जिलावार जा रहे हैं मेरी भी साथ जिलावार जा रहे हैं तो उसी संद्र में आज मैं रिवाड़े दिले में पहुंचा हूं आज अधिकारियों से भी एक बार जो डिवालमेंट को लेकर रिवाइज मीटिंग दिशाब हैं हमारे और विवाग के समदेदिकारी हैं सबसे डिसके सुन हुआ है कि हमें जो डिवालमेंट है वो पर वार तक उस विदा सरकार कहुंचाने में कामिया रही हैं यह अगले महा में हमारे सरकार की तरफ से पूरी त्यारी हो चुकी है जल्दी नोट्वी के सिंधारी हो जाएगा और उसके बाद election commission date declare करेंगे और जल्दी चुनाओं वगले महीने में हो जाए जाए थैं गोट पंची और पंचायत के चुनाव होते हैं इसमें मैं इमानतों कोई सिंबल किया हो सकता नहीं है बाईचारे का चुनाव है और जो बड़े चुनाव है जिला प्रिश्थ के उसमें तो पार्ट यहां का फैंसला लेंगे जो भी फैंसला हो आप लोगों को तक हो तर वैसे का मदाने का कवरे का करेंगे और जो पार्टी के नीतियां हैं उनको बढ़ाने का काम करेंगे और आने वाड़े समय बी साथ कहसे लिए जो फैंसला पार्टियों का बड़ी ले Só यह सब्सात होती है दो जो बनूब हैं N his काम बी है और आने वाड़े समें और मजबतने संक देखिए यह आम सब के लिए फकर की बात है उन सूर वीरों को जिन्हों ने इस देश को अजात करने के लिए अपने आपको इस देश पनुचावर कर दिया हमारे देश के मानिये परदार मंतरी इंदर मोजी जी ने एक पूरे देश वासु आभान किया है मुख्य मंतरी मनौर अर्लाल जी ने अर्यानवासियों से किया मैं भी अपनी तरफ सर्फ से आवान करना जाता हूँ उन सहीदों को याद करते हुगे तरंगा हमारे देश की शाहन है उसको अपने घरों पर भेराएं ताकि उन सहीदों ने जैसा हिंदूस्तान के बारे में सोच थी आने वाले ज जुमारी के सासाथ परिवारिक और समाजी के जुमारियां भी उनको पता लगे और इस आजादी का महत्तव क्या है वो इस चीज को समझ सकते हैं सारे भूप इंदर देखिए बेरोजुगारी की इदर पिछले कोवीड के दोरान बिलकुल बड़ी है क्योंकि हर जो भी दिश्परकार का जो वेपार था वो इसे परभावित हुआ है देर देरे इंप्रूव करने हैं पराणे मने समय में